नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 8 मई 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं, शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के मुख्य द्वार और चार दीवारी पर लगे खालिस्तानी झंडे, सीएम बोले हिम्मत है तो दिन के उजाले में सामने आए। तो विधानसभा के मुख्य द्वार और चार दीवारी पर खालिस्तानी के झंडे लगे मिले। एसपी कांगड़ा खुशहाल शर्मा ने कहा कि हो सकता है या कि यह घटना आज देर रात या सुबह हुई हो, मामले की जांच जो है की जा रही है। उपलब्धि किन्नौर के अमित ने फतेह की दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा। अमित हिमाचल के पहले ऐसे आम नागरिक सिविलियन हैं जिन्होंने आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर ऊंची कंचनजंगा की चोटी फतेह की। वह अकेले ऐसे भारतीय पर्वतारोही हैं जो कंचनजंगा अभियान के लिए भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। पुलिस कांस्टेबल भर्ती पेपर लीक, परीक्षा के रद्द होने का दर्द उस मां से पूछो जिसने मेरिट में आने पर बांटे थे लड्डू। तो पुलिस कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा रद्द होने के बाद सोशल मीडिया पर कुछ इस तरह मीम्स आ रहे हैं कि सोशल मीडिया पर वायरल इन मीम्स में कुछ लोग चटकारे ले रहे हैं तो कुछ लोग मीम्स के माध्यम से सरकार को कोस रहे हैं। मनाली छः महीने बाद पर्यटकों के लिए खुला ब्यास मंदिर, घाटी के युवाओं ने हटाई बर्फ। तो अब रोहतांग दर्रा तक पहुंचने वाले पर्यटक ब्यास नदी के उद्गम स्थल का भी दीदार कर सकेंगे। युवाओं ने मंदिर के द्वार खोलने के बाद बाकायदा व्यास ऋषि की पूजा अर्चना भी की। हिमाचल सूखे और ओलावृष्टि से बागवानों को चौंतीस करोड़ का नुकसान। तो बागवानी कोई जो है सेब की फसल पर सबसे ज़्यादा आर्थिक मार पड़ी है। सूखे से जो है सबसे सेब की ड्रॉपिंग से फसल को जो है तीस फीसदी तक क्षति हुई है। प्री मानसून आने से पहले अभी ओलावृष्टि की आशंका से बागवान चिंतित हैं। स्कूल शिक्षा बोर्ड सुबह योग, दोपहर में भाषण और शाम को स्कूल परिसर संवारेंगे बच्चे। तो प्रदेश सरकार ने हर माह के चौथे शनिवार को बच्चों के लिए बस्ता रहित दिवस यानी बैग फ्री डे घोषित किया है, लेकिन इस दौरान क्या-क्या गतिविधियां करवाई जानी है इस पर स्थिति साफ नहीं है। अब स्कूल शिक्षा बोर्ड ने गतिविधियों का शेड्यूल बना दिया है। ज्वाली में पेयजल सप्लाई में आ रहा मटमैला पानी, पानी पीकर बीमार हो रहे लोग। तो विधानसभा क्षेत्र ज्वाली के अधीन ग्राम पंचायत नढ़ोली के पकरेहड़ में जो है पेयजल सप्लाई में मटमैला पानी आने से पकरेहड़ वासियों में भी भारी रोष है।
गांववासियों ओंकार सिंह, सुभाष चंद्र, जर्म सिंह इत्यादि ने कहा कि पिछले करीब एक सप्ताह से नलों में मटमैला पानी आ रहा है। युवा शक्ति को आत्मनिर्भर बनाने एवं रोजगार परक शिक्षा प्रदान करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध। तो प्रदेश सरकार राज्य में जो है गुणात्मक और रोज रोजगार परक शिक्षा प्रदान कर युवाओं को जो है स्वावलंबन की राह पर अग्रसर कर रही है। हिमाचल सरकार प्रदेश में तकनीकी शिक्षा के सुदृढ़ीकरण पर विशेष बल दे रही है। प्रदेश सरकार ने तकनीकी शिक्षा संस्थानों में कई नए व्यावसायिक पाठ्यक्रम शुरू किए हैं। वर्तमान में तकनीकी शिक्षा विभाग के अंतर्गत जो है कुल तीन सौ तिरसठ तकनीकी शिक्षा एवं औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान क्रियाशील हैं। श्री लक्ष्मी नारायण सैंज मेले में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के उद्देश्य पर नाची सोलह सौ सतहत्तर महिलाएँ। तो सैंज घाटी में श्री लक्ष्मी नारायण के सम्मान में मनाए जाने वाले जिला स्तरीय सैंज मेले में जो है कुल्लवी संस्कृति की अनोखी झलक देखने को मिली। मेला कमेटी के सौजन्य से जो है करवाए जा रहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को इस मेले में एक नया रूप मिला है। मेला कमेटी ने सेंज घाटी के जो है विभिन्न महिला मंडल, स्वयं सहायता समूह और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को नाट्य के लिए विशेष रूप से आमंत्रित किया था। जिला चंबा में दो अलग अलग सड़क हादसों में दो लोगों की मौत, तीन लोग गंभीर रूप से घायल। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट चंबा से न्यूज़ है कि जिला चंबा के भरमौर व पांगी में दो अलग अलग सड़क हादसों में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। पहला हादसा पांगी के जो है तांदी किलाड़ मार्ग पर पेश आया, जहां किलाड़ की ओर रेत लेकर जा रहे टिप्पर की दुर्घटनाग्रस्त होने से एक व्यक्ति की मौत हो गई और तीन लोग जो है घायल हो गए। घायलों को किलाड़ अस्पताल में जो उपचार चल रहा है। पुलिस ने जो है दुर्घटना से में मारे गए राजेंद्र कुमार का शव जो है रविवार को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया है। उधर भरमौर उपमंडल में जो है रविवार सवेरे लोणा पुल के समीप बोलेरो कैंपर के रावी नदी में गिरने से चालक की मौत हो गई। बाबा बालकनाथ की नगरी शाहतलाई में उमड़ा आस्था का सैलाब। तो शाहतलाई से न्यूज़ है कि उत्तरी भारत के प्रसिद्ध सिद्ध पीठ बाबा बालकनाथ की नगरी व तपोस्थली शाहतलाई में श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ लगी है हुई है। लंबी लंबी लाइनों में खड़े होकर श्रद्धालु बाबा बालकनाथ जी के दर्शन कर रहे हैं। मंदिर का प्रांगण जो है खचाखच श्रद्धालुओं से भरा हुआ है। देश विदेश व अन्य राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश से जो है काफ़ी मात्रा में श्रद्धालु आ रहे हैं। धर्मशाला हिमाचल विधानसभा तपोवन के गेट पर लगे खालिस्तानी झंडे, मचा हड़कंप। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। अनुराग ठाकुर ने सांसद निधि से जो है विकास कार्यों के लिए जिला ऊना को दिए उनचास लाख रुपए। तो केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण और युवा मामले व खेल मंत्री एवं हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के सांसद अनुराग ठाकुर ने जिला ऊना में विभिन्न विकास कार्यों के लिए जो है अपनी सांसद निधि से उनचास लाख रुपए की धनराशि जारी की है। इस बारे जानकारी देते हुए सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि विकासखंड गगरेट के लिए सतारह लाख रुपए, विकासखंड अम्ब के लिए आठ लाख, विकासखंड बंगाणा के लिए पाँच लाख, विकासखंड ऊना के लिए पंद्रह लाख तथा विकासखंड हरोली के लिए चार लाख रुपए की धनराशि जारी की है।
किलाड़ तांदी मार्ग पर रेत से भरा जो है टिप्पर खाई में गिरा, एक की मौत, तीन घायल। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट चंबा पांगी से न्यूज़ है। अरनियाला में कमरे में बंद करके जो है पीट डाली काम कर रही महिला। तो ऊना से न्यूज़ है कि घर में बंद करके जो है एक महिला की पिटाई करने को लेकर पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। मामला ऊना थाना सदर के तहत गाँव अपर अरनियाला का है, जहाँ एक घर में झाड़ू पोंछा करने में दो महिलाएँ लगी हुई थी। इस दौरान मकान मालिक ने जो है एक महिला को कमरे में बंद कर दिया और मारपीट की गई। अनिल शर्मा ने सीएम जयराम को कहा थैंक यू, पिताजी की सेहत में हो रहा है सुधार। तो अनिल शर्मा ने विपदा के समय मिली मदद के लिए जताया सीएम जयराम और अधिकारियों का आभार। संबित पात्रा बोले, कांग्रेस जब सत्ता में होती है तो भ्रष्टाचार की जननी बन जाती है। तो बोले, हिमाचल में बीजेपी का मिशन रिपीट तय, प्रदेश का सामाजिक वातावरण बीजेपी का पक्षधर। तो कांग्रेस जब सत्ता में होती है तो भ्रष्टाचार की जननी बन जाती है, जिसमें करोड़ों के घोटाले बार बार सामने आते हैं। इसके विपरीत पीएम मोदी ने जनता को भ्रष्टाचार मुक्त शासन दिया है। तो दोस्तों ये है, ये थी आज 8 मई 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।